कांग्रेस की एससी कमेटी के चेयरमैन और दिल्ली से कांग्रेस के पूर्व विधायक राजेश लिलोठिया की पत्नी का आज सुबह निधन हो गया। इस वक्त हम आपको तस्वीरें दिखा रहे हैं राजेश लिलोठिया के घर के बाहर की, जहां पर जो है गम का माहौल जो है वो यहाँ पर अभी भी पसरा हुआ है। आपको बता दें कि आज सुबह में जब पूर्व विधायक राजेश लिलोठिया की पत्नी मधु लिलोठिया जो है वो अपनी रूटीन एक्सरसाइज के लिए वो है अपनी बलेनो कार से जो है वो निकली थी, तो कश्मीरी गेट के इलाके में जो है उनका उनकी गाड़ी का जो है एक्सीडेंट हो गया और उनकी गाड़ी जो है पिलर से जा कर के टकरा गई और जो है उनकी मौत हो गई। उस वक्त जो है मधु लिलोठिया जो है वो गाड़ी खुद चला रही थी और उन्हें जो है एक तेज़ रफ्तार ब्रीजा कार ने जो है टक्कर मारी, जिसके बाद पत्नी मधु लिलोठिया को जो है पास के ही चंदगी राम ट्रामा सेंटर में ले जाया गया, लेकिन जो है वहाँ पर ले जा ले जाते वक्त जो है डॉक्टरों ने उन्हें जो है मृत घोषित कर लिया। फिलहाल पुलिस ने जो है आरोपी जैनुल, जो कि सीलमपुर इलाके का रहने वाला है, उसको जो है गिरफ्तार कर लिया है। हमने जो है पूर्व विधायक राजेश लिलोठिया से भी बात करने की कोशिश की। वो जाहिर तौर पे जो है उन्होंने अपना शोक संदेश जो है वो ABP news के माध्यम से जो है वो पूरे देश को जो है वो दिया है और जो उनके पास जो जो कंडोलेंसेस के मैसेज आए हैं उनके लिए भी उन्होंने धन्यवाद किया है जो पूरे देश से आ रहे हैं। लेकिन ये दुखद घटना जो है वो आज सुबह तकरीबन सुबह पाँच बजे के करीब हुई, जब राजेश लिलोठिया की पत्नी मधु लिलोठिया जो है वो अपने घर से निकली थी रूटीन एक्सरसाइज के लिए बलेनो कार में, और उनका जो है कश्मीरी गेट इलाके में एक तेज़ रफ्तार कार ने पहले उनको टक्कर मारी और उसके बाद उनकी कार जो है वो जा करके एक पिलर से टकरा गई और उनकी दुखद मृत्यु हो गई। कैमरा पर्सन वरुण कुमार के साथ अहमद बिलाल, ABP news, दिल्ली।